कैसे हो दोस्तों, उमीद है सभी लोग ठीक होंगे आज और एक फोन का रिभीव लेकार में आचुका हूँ Realme Narjo 50i एवी ठीक टाक फोन है और इस फोन को मैं 20 दिन तक यूज कर रहा हूँ और अभी टाइम हो चुका है इसका डेटेल रिभीव देने का तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तो फिलिपकर बिग दिवाली सेल चल रहा है तो बहुत सारे भाई लोग फोन खरीदेगा तो वीडियो देखने के बाद डिसाइड करना आप लोग फोन खरीदो के नहीं तो लास्ट तक जैरूट देखना सुरू करते हैं बैटरी से 5000 इमिंद्स का बैटरी दिया है और इस फोन का मैं बैटरी डेन्टेस्ट भी किया था दो तरीके से किया हूँ एक Day-to-Life यूज और एक Heavy यूजë Day-to-Life में मैंने क्या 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 कौल बैगरा कुछ कर लेना कुछ gaming बेगरा खेल लेना कभी कबार camera बेगरा को open कर लेना तो इस तरी के से use करने में मुझे 2 दिन तक गया है इसका battery live मतलब day to live यूज़ करने में और हमने जब इसको continue use किया तो continue मुझे 8 घंटे से 9 घंटे तक दे दिया था तो ये मुझे बड़िया लगा इसका जो battery का जो capacity है या बोल सकते हो battery का जो power है वो काफी अच्छा है काफी देर तक चलता है और उससे भी बड़ी बात एफोन बाजेट के अंदर आता है और उस बाजेट में real me यहाँ पे reverse charging का offer कर रहा है तो ये मुझे बड़िया लगा मतलब phone को ही आप power bank बना सकते हो 10 watt का charger दिया है तो अगर अब लोग full charge करने जाओगे बहुत time लगेगा लगवक धाई से 3 घंटे तक लगेगा तो ये अब लोग थोड़ा सा ध्यान में रखना अभी performance के बारे में बात करते हैं इस phone में Unisock का एक घटिया सा chipset दिया है और इस phone के उपर में आंतुतु benchmark को भी रान किया था उतना अच्छा score नहीं आया है उससे भी बड़ी बात अच्छी तरीके से performance अटेस्ट करने के लिए हम लोग यहां पे BGMI को इंस्टॉल किये थे मतलब पहले 10-15 मिनिट या 10-20 बार तक इंस्टॉल ही नहीं हुआ मतलब मैं इंस्टॉल करने जाता फिर से homepage में चला जाता तो इस तरीके से lag कर रहा था उसके बाद ऐसे तैसे करके हम लोग इंस्टॉल किया और इंस्टॉल करने के बाद जब हम लोग BGMI को मतलब रान करने लगे इतना जादा lag इतना जादा hang मतलब थोड़ा बहुत अंतर जाता है उसके बाद बाहर निकाल देता है तो इस तरीके से हो रहा था हम लोग यहां पे BGMI को खेली नहीं पाया समझ रहे हो ना मैं हर फोन में खेल के दिखाता हूँ लेकिन इस फोन में हम लोग खेली नहीं पेया BGMI को तो इस फोन का सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है इस फोन का जो प्राइस है वो 9,000 रुपीज है और 9,000 रुपीज में बहुत सरे अच्छा अच्छा फोन है जो बहुत सरे अच्छा अच्छा पार्फोमेंस के साथ ओफार करता है लेकिन इस फोन में मुझे ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं दिया पार्फोमेंस तो सबसे घड़िया है और एब ओपिनिंग के बारे में मधी पूछो तो यहां पर थोड़ा सा दिक्कर दे सकता है डेटोलाइप यूजेस में भी लैक हैंग बैगरा होगा बहुत सरे वह लोग अभी स्मार्ट हो चुका है बैंकिंग एप बैगरा यूस करता है लगवग 10-12 एप तो इंस्टोली कर लेता है प्लेश्टोर चे अगर इतना एप इस फोन में घुसाओगे तो यार एप फोन डेट हो जाएगा सच में मेरे मानों तो इतना जबता लैक करता है क्या ही बताऊं रैम मेनेजमेंट मुझे ठीक टाक लगा है बहुत सरे एप को मैंने एक साथ उपिन किया था और हर बर की तरही 2-3 घंटे के बाद मैंने जब चेक किया तो लगवग 80% या 85% एप रैम में था तो यह मुझे बढ़िया लगा रैम मेनेजमेंट इसका बढ़िया है रैम मेनेजमेंट में कोई भी प्रोब्लेम यहाँ पे नहीं है 6.5 एंच का HD PLUS LCD पैनेल यहाँ पे देखनी को मिलता है डिस्प्ले क्वालेटी ठीक तागे इस प्रेस में कोई भी फूल एज्टी ओफार नहीं कर रहा है तो डिस्प्ले क्वालेटी मैं कहूंगा एभारेज है मैंने बहुत सारे वेडियो बेगरा देखा था डिस्प्ले में जो कालर कॉंट्रस बेगरा ठीक टाक मिंटेन करके अच्छा प्रोबेट करता है अगर आप एफोन खरीद रहे हो तो डिस्प्ले थोड़ा सा बेडार है यह मैं कह साकता हूं डिस्प्ले में कोई भी सिकैत नहीं रहेगा इसका जो बिल्ट क्वालेटी है वो मुझे बड़ी अलगा बैकसाट की तरफ पॉलिकार्बोनेट यूज किया गिया है उससे भी बड़ी बात मैट फिनिस यूज है तो नहीं तो क्रेचेस आएगा नहीं तो हातों का निसन बगर आएगा मैं कुछ दिन तक बैककेस के बिना ही यूज कर रहा हूं नहीं तो क्रेचेस नहीं तो हातों का निसन कुछ भी नहीं आया है और हाथों में comfortable fill भी देता है काफी अच्छी तरीके से use कर पाओगे इस phone को और यहाँ पर fingerprint sensor भी नहीं दिया है तो यहाँ पर थोड़ा सा minus point है यार 9000 रुपिस में launch किया है कम से कम fingerprint sensor तो दे देते तो यह भी नहीं दिया है 8MP का back camera, 5MP का selfie camera camera के बारे में मती पुछो क्या ही बता हूँ मुझे बोलना पढ़ रहा है लेकिन मैं सज में दोस्तों में यह सब कुछ सेयर करना नहीं चाहता हूँ फिर भी मुझे लगता है honest रहना पड़ेगा तो इसलिए मैं अब लोगों को बता रहा हूँ इसका जो camera quality है वो मुझे उतना खास नहीं लगा मतलब background में जो bouquet बेकर करता है एक तो swap tier से bouquet करता है तो उतना खास नहीं है age detection background उतना मुझे खास नहीं लगा detailing भी मुझे उतना खास नहीं लगा dynamic range में क्या होता है जो dark portion होता है न उसको और भी जादा dark करके दिखाता है तो dynamic range में भी realme को थोड़ा सा काम करना पड़ेगा selfie camera में थोड़ा सा beauty कर देता है तो यह आप लोग थोड़ा सा ध्यान में राखना और budget के अंदर आता है उसी के हिसाब से अकर देखा जाए तो थोड़ा सा downgrade है इससे और भी थोड़ा सा बेटार होना चाहिए था मतलब realme इस phone को किस लिए launch किया मुझे समझाओ एक बात किस लिए launch किया नहीं तो इसका performance अच्छा है नहीं तो इसका camera अच्छा है overall ठीक ठाक phone है इससे तो अच्छा है Poco C31 मुझे उतना अच्छा नहीं लगा और इस price में और भी बेटार बेटार फोन है अभी flip card big diwali cell चल रहा है न और इस cell में realme नार्जो 30 बेगरा 10,000 में मिल जाएगा अगर आप 1000 रुपीस extra दोगे तो मैं कहना का एक कसिस कर रहा हूं और हाँ एक बड़ी चीस में आप लोगों को बताना भूल गया एक realme UI Go Edison के उपर आता है तो थोड़ा सा डाउंग्रेड है यहां पे भी तो अभी मैं आप लोगों को बताता हूं यह फोन आप लोगों को बाई करना चाहिए कि नहीं यार बिल्कुल भी बाई मत करना अपका जो पैसा है वो सही जगा में लगाओ क्यों इतना घटिया फोन के उपर लगा रहे हो मतलब एक realme का ही फोन है मैं realme का और दो तिन फोन बता देता हूं realme Narjo 50A realme Narjo 30A realme Narjo 20 realme Narjo 30A उसारे फोन बगेरा काफी अच्छा है उसारे फोन के पास देख सागते हो इस फोन आप लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है बिल्कुल भी खरितना मत समझ रहो ना बिल्कुल भी खरितना मत ए मेरा honest opinion ने वीडियो अच्छा लागा तो लाइक करना सेर करना सस्क्राइब करके बिल एकन बचने टाइम आल में जरूर क्लिक करना इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले फ्रेस वीडियो में तब तक मचा आते रहो